Hello students, welcome to our YouTube channel BROKEN BONDAGE। और आज हम करने जा रहे हैं Glimpses of India का सेकंड पार्ट, जिसका टाइटल है Coorg। और ये जो Coorg है वो कर्नाटका का सबसे छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है और इसके अंदर सबसे ज़्यादा coffee plantations पाया जाता है। चलिए देखते हैं इस लेसन में क्या है। Coorg is coffee country. जो Coorg है वो कॉफ़ी उत्पन्न करने वाला एक प्रदेश है। Famous for its rain forests and spices. और ये प्रसिद्ध है अपने वर्षावनों के लिए और उसके साथ साथ में मसालों के लिए भी। Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore. और ये किसके बीच में पड़ता है? मैसूर के बीच में पड़ता है और जो कोस्टल टाउन है, जो तटीय कस्बा है मैंगलोर का, उसके बीच में पड़ता है। Sits a piece of heaven. और ऐसा लगता है कि कोई स्वर्ग का कोई छोटा सा टुकड़ा वहाँ पर मौजूद हो। That must have drifted from the kingdom of God. और जिसको बहा कर लाया गया हो। ड्रिफ्टेड का मतलब यहाँ पर लिख रखा है been carried along gently by air, हवा के द्वारा बड़े प्यार से लाया गया हो। कहाँ से? From the kingdom of God, भगवान के साम्राज्य से। This land of rolling hills is inhabited inhabited by a proud race of martial man, beautiful women and wild wild creature. और ये जो ज़मीन है घुमावदार पहाड़ियों की, यहाँ पर एक निवास करती है एक बहुत ही गर्वीली प्रजाति जिसको मार्शियल मैन बोला जाता है, लड़ाकू योद्धा बोला जाता है उनको। तो उनकी प्रजाति यहाँ पर निवास करती है। उसके साथ में ब्यूटीफुल वीमेन, यहाँ पर खूबसूरत औरतें हैं, एंड वाइल्ड क्रिएचर, और जंगली जानवर भी हैं। Coorg और कोडागू, आप इसे Coorg भी बोल सकते हैं, फिर कोडागू भी बोल सकते हैं। ये स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका का और इज़ होम, और ये घर भी है एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट का, जो सदाबहार वर्षावन है उनका, स्पाइसेस मसालों का, एंड coffee plantation और कॉफ़ी के पौधों का। Evergreen rain forest cover thirty percent of this district. और जो सदाबहार वर्षावन है ये पूरे डिस्ट्रिक्ट का, पूरे ज़िले का तीस प्रतिशत हिस्सा कवर करते हैं, ढके हुए हैं। During the monsoons it pours enough to keep many visitors away. और मानसून के दौरान यहाँ पर इतनी बारिश होती है कि ये जो बहुत सारे जो विजिटर्स हैं इनको दूर रखने के लिए पर्याप्त होती है। The season of joy commence from September and continue till March. और जो सीजन है खुशी का, वो कॉमेंस का मतलब शुरू होता है कब से? September से लेकर, और ये कब तक चलता है? मार्च तक चलता है। The weather is perfect. जो मौसम होता है वो काफ़ी सही होता है, परफेक्ट होता है। With some shower thrown in for good measure. और लगातार हल्की हल्की बूंदाबांदी या बारिश होती रहती है। The air breathes of invigorating coffees. और यहाँ पर जो हवा है वो कॉफ़ी के पौधों को क्या करती रहती है? हष्ट पुष्ट करती रहती है, उनको ताकत देती रहती है।
Coffee estates and colonial colonial bungalows stand tucked under tree canopies in prime corner. और ऐसा लगता है कि जो चाय के जो प्रांत हैं, सॉरी, जो कॉफ़ी के जो प्रांत हैं वो और जो कॉलोनियल बैंगलोज हैं, जो कॉलोनी के अंदर, बस्ती के अंदर बने हुए जो बड़ी बड़ी इमारतें हैं या बैंगलो जो हैं, वो स्टैंड टक्ड ऐसे बंधे हुए से प्रतीत होते हैं अंडर ट्री कैनोपीज। ट्री का मतलब पेड़ और कैनोपीज का मतलब होता है छतरी। जो पेड़ों की जो छतरी बन गई है उसकी छाया के नीचे इन प्राइम कॉर्नर, सुंदर सुंदर कोनों के अंदर। ऐसा लग रहा है कि मानो सभी की एक, एक दूसरे के साथ में बंधे हुए हों, टक्ड हों। The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek और अरबिक डिसेंट। और फियर्सली का मतलब भयानक, खूंखार, और ये जो खूंखार स्वतंत्र जो लोग हैं Coorg के, या तो ये यूनान से आए थे या फिर अरबिक डिसेंट के थे, अरब अरब के वंशज थे। एज वन स्टोरी गोज, एक कहानी के मुताबिक, a part of Alexander army moved south along the coast and settled here when return become impractical. ऐसा बताया जाता है कि कोई अलेक्जेंडर की आर्मी का कुछ हिस्सा जो साउथ की तरफ, दक्षिण की तरफ चला गया था तट के किनारे किनारे, और वहीं पर जाकर बस गया क्योंकि उनका आना, वापस लौटना असंभव हो गया था। These people married amongst the locals, और इन लोगों ने क्या कर लिया, वहाँ के जो लोकल्स थे, जो स्थानीय लोग थे, उनसे शादी कर ली। And their culture is apparent, और इनकी जो संस्कृति है वो बिल्कुल अलग दिखाई देती है। In the martial traditions, martial का मतलब जो इनके योद्धा वाले गुण हैं उनके अंदर, युद्ध युद्ध की परंपराओं के अंदर, मैरिज शादियों के अंदर, एंड रिलीजियस राइट्स, और इनकी जो धार्मिक परंपराएं हैं उनके अंदर ये काफ़ी इनकी जो संस्कृति है वो अलग दिखाई देती है। Which are distinct from Hindu mainstreams, जो बिल्कुल अलग है, हिंदू जो मेन स्ट्रीम है, मुख्य धारा की जो प्रचलन है उनसे बिल्कुल अलग है। The theory of Arab origins draw support from the long black coat, और यहाँ पर एक सिद्धांतिक आधार है, सैद्धांतिक आधार है इनकी अरब की जो उत्पत्ति थी, इन लोगों की उत्पत्ति का एक सिद्धांत का आधार है। और वो आधार क्या है, और जो ड्रॉ करता है, बताता है, सपोर्ट करता है कि ये एक लंबा सा और काला कोट पहनते हैं। With an embroidered waist belt worn by Kodavus, और उसके ऊपर कढ़ाई की होती है, इनकी कमर पर बंधने वाला जो बेल्ट होता है उनके ऊपर कढ़ाई की होती है, और जो किन के द्वारा पहना जाता है, कोडावूज के द्वारा पहना जाता है। यही एक इनकी उत्पत्ति का एक सिद्धांत है जिसको क्या बोला जाता था, कूपिया बोला जाता है। It resemble the kufiya worn by the Arabs and the Kurds, क्योंकि यही मिलता जुलता है, जो कूपिया है वो मिलता जुलता है किसके साथ में, उस कूफिया से जो किसके द्वारा पहना जाता था, अरब्स के द्वारा या फिर कुर्ड्स लोगों के द्वारा पहना जाता था। ठीक है, Coorgi homes have a tradition of hospitality. जो Coorgi जो घर होते हैं उनके अंदर परंपरा होती है मेहमान नवाजी की, हॉस्पिटैलिटी की। And they are more than willing to recount numerous tales of valour related to their sons and fathers. और वो बहुत ही ज़्यादा इच्छुक होते हैं बहुत ज़्यादा कहानियाँ सुनाने की। ऑफ वैलोर, वैलोर का मतलब होता है कि जो साहस होता है उसके बारे में, और जो साहस उनके लड़कों ने या फिर उनके पिताजियों ने जो दिखाया था उसकी कहानियाँ सुनाने के वो बड़े इच्छुक होते हैं। The Coorg regiment is one of the most decorated in Indian army. और जो Coorg रेजिमेंट है वो भारतीय आर्मी की सबसे डेकोरेटेड मतलब सम्माननीय सेना का एक हिस्सा है। And the first chief of Indian army general Cariappa was a Coorgi. और जो पहला चीफ बना था, चीफ जनरल जो बना था जिसका नाम जनरल करियप्पा था, वो भी एक क्या था, Coorgi था। Even now Kodavus are the only people in India permitted to carry firearms without a licence. और पूरे भारत के अंदर ये Kodavus जैसे लोग हैं जिनको भारत में इजाज़त है बिना लाइसेंस के फायर आर्म रखने की, मतलब गोला बारूद वाले हथियार रखने की। The river Kaveri obtain its water from the hills and forest of Coorg. और जो कावेरी नदी है ये अपना पानी कहाँ से लेती है? पहाड़ों से लेती है, और इसके साथ साथ में जो फॉरेस्ट हैं, Coorg के जो जंगल हैं, वहाँ से लेती है। Mahseer, a large fresh water fish, और जो महासीर है जो एक ताज़ा पानी की मछली है, अबाउंड इन these waters, बहुत प्रचुर मात्रा में इसके पानी में पाई जाती है। Kingfishers dive for their catch, और जो किंगफिशर है वो उनको पकड़ने के लिए गोता लगाते हैं। While squirrels and langurs drop partially eaten fruit for the mischief of enjoying the splash and ripple effect in the clear water. और जो गिलहरियाँ हैं वो और जो लंगूर हैं वो वो क्या करते हैं, आधे खाए हुए फलों को कहाँ पर फेंक देते हैं, शरारत भरे अंदाज से पानी में फेंक देते हैं, ताकि वो आनंद उठा सकें छपाक की आवाज़ का और उसके साथ में जो तरंगों वाला जो वहाँ पर इफेक्ट पैदा होता है उस साफ पानी के अंदर, उसको देखने के लिए। एलिफेंट इंजॉय बीइंग बेद्ड, और जो हाथी हैं उन वो आनंद उठाते हुए देखे जा सकते हैं नहाते हुए। And scrubbed in the river by their mahout, और उनके महावतों के द्वारा उनको रगड़ते हुए देखा जा सकता है, उनकी पीठ को मसलते हुए देखा जा सकता है। The most laid laid back individuals become convert to the life of high energy adventure with river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing and mountain. और इसके साथ में बताया गया है कि बहुत ही आराम पसंद करने वाले जो लोग थे अब उन्होंने अपने जीवन को बदल लिया है बहुत ही हाई एनर्जी वाले साहसिक कार्यों के अंदर, जिसमें सबसे पहला आता है रिवर राफ्टिंग, जहाँ लट्ठों की एक नाव बनाकर और नदी में तैरा जाता है। कैनोइंग, छोटी नौकाओं में तैरने के लिए। रैपलिंग, और रैपलिंग का मतलब यहाँ पर लिख रखा है going down a cliff by sliding down a rope, किसी चट्टान से रस्से के सहारे नीचे उतरना। रॉक क्लाइंबिंग, पर्वतारोहण वगैरह, या फिर इसके साथ में माउंटेन बाइकिंग, या फिर साइकिल चलाते हुए या फिर बाइक चलाते हुए आप देख सकते हैं उधर। उन्होंने अपने जीवन को इस प्रकार से चेंज कर लिया है। Numerous walking trail in this regions are a favourite with trekkers, और बहुत सारे जो रास्ते हैं, ठीक है ना, न्यूमरस वॉकिंग ट्रेल का मतलब होता है पैदल चलने वाले जो रास्ते हैं, वहाँ पर भी पर्वतारोहियों के लिए क्या बने हुए हैं। ट्रैकर्स का मतलब होता है जो लंबी पैदल यात्रा करते हैं, पाथ क्रिएटेड बाय वॉकिंग, जो ट्रेल्स रास्ते बनते हैं, तो वो भी क्या उनके लिए काफ़ी पसंदीदा है, काफ़ी लोकप्रिय हैं उनके लिए। Birds, bees and butterflies are there to give you company. अगर आप पैदल चलते हैं तो आपके साथ साथ में पक्षी भी आपको दिखाई देंगे, मक्खियाँ भी या मधुमक्खियाँ भी आपको दिखाई देंगी, तितलियाँ भी आपके साथ देंगी आपकी कंपनी के लिए। Macaques, Malabar squirrels, langurs and slender loris keep a watchful eye from the tree canopy. और पेड़ों की छाया के अंदर से आपको क्या क्या देखते हुए मिलेंगे, मैकॉक मिलेंगे आपको, जो अफ्रीकी लंगूर होते हैं वो, मालाबार स्क्वेरल जो मालाबार गिलहरी होती है वो भी आपको देखेंगी, लंगूर्स भी आपको देखेंगे, और स्लेंडर लोरिस एक छोटा सा बिना पूंछ वाला बंदर है, वो भी आप पर क्या रखेगा, एक वॉचफुल आई रखेगा, निगरानी रखेगा पेड़ों की छतरी से। I do however prefer to step aside for wild elephant. और वो कहता है यहाँ पर जो लूसियो है वो कहता है कि मैं जंगली हाथियों से थोड़ा सा दूर रहना ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। The climb to the Brahmagiri hills bring you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. अगर आप ब्रह्मगिरी पहाड़ियों की चढ़ाई करते हो तो आपके सामने एक पैनोरामिक व्यू आ जाएगा, मीन बहुत दूर तक फैले हुए एक ज़मीन का दृश्य आपको दिखाई दे जाएगा। पूरे के पूरे धुंध से भरा हुआ जो भूक्षेत्र है Coorg का, वो आपको दिखाई दे जाएगा ब्रह्मगिरी पहाड़ी से। A walk across the rope bridge, और अगर आप पैदल चलते हुए उस रस्सी से बने हुए पुल को पार करते हो तो आप पहुंच जाओगे चौंसठ फोर सिक्सटी फोर का मतलब चौंसठ एकड़ में फैले हुए एक आइलैंड, एक द्वीप जिसका नाम क्या है, निसार निसार्ग धाम जो नाम है, वहाँ पर आप पहुँच जाओगे। Running into Buddhist monk from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. और जो बायलाकुप्पे है उसके नज़दीक भारत का सबसे बड़ा जो तिब्बती बौद्ध जो विहार है जहाँ पर बुद्धि लोग रहते हैं, मोंक रहते हैं, उनको देखना तो आपके लिए क्या हो जाएगा, एक बोनस पॉइंट होगा, मतलब आपके लिए एक फ़ायदे वाली बात होगी। The monk in red ochres and yellow robes are amongst the many surprises that wait to be discovered by visitors searching for the heart and soul of India right here in Coorg. और इसके साथ साथ में यहाँ पर बताया गया है कि जो बुद्धि लोग हैं, जो मोंक हैं, जिन्होंने लाल कपड़े पहन रखे हैं, गेरवे कपड़े पहन रखे हैं, या इसके साथ पीले जो रंग के जो कपड़े उन्होंने डाल रखे हैं, वो जो धारण किए हुए जो भिक्षु लोग हैं Coorg के अंदर, तो ये क्या होते हैं, ये जो भारत के जो हृदय और आत्मा की खोज करने वाले जो यात्री होते हैं उनके लिए अनेक सरप्राइज होते हैं, बहुत ज़्यादा आश्चर्य होते हैं, उनमें से ये एक है जो लोग वो वहाँ पर रहते हैं।